गुड वर्निंग्स ट्रेंट्स मैं डॉक्टर पियल सैनी और मैसेल्फ गनेश शोहन और हम लोग दोनों ही अभी इस एम्बरोजी के फिफ्ट एपिसोड में आपसे आपके सामने हैं और हम चाहेंगी कि आप इसे बिलकुल यह फाइनल इसका एपिसोड है तो इसमें और भी क उस चीजें हम लोगों ने एड की हैं मैं चाहूँगा कि आप इन सब चीजों को चीक से समझें सब्सक्राइब देखिए क्वेश्चन नमेरे आपके पास 169 ए पॉलन ट्यूब एंटर दा ओव्यू थू चैलेजर लेंग अपोजिट दा माइक्रोफाइब इट विल एंटर से ओव्यूल है इस ओव्यूल में पॉलन ट्यूब के एंट्री माइक्रोपाइलर एंड के थू होगी हम लोग इसको नेम दे देते हैं पोरोगेम यदि मिडिल पार्ट से एंटर हो रहा है तो हम लोग इसके लिए वर्ड यूस कर सकते हैं मीजोगेम और यदि चैलेजर ले सब्सक्राइब करें ऐसे करें इस से करें इस से क्के लिए और ही होगा इंट सो अलवेज माइक्रोपाइलर चला जाता है यहां और चीज जिस जो पूरोगेमी है वह सब मेजोरिटी में प्लांट प्लांट यह पूपूर बिटेसे में मीजोगेमी देखी जा सकती हमें जो गया में अच्छा कुछ आने आप लोग इसे ध्यान दें मतलब कहीं से भी एंटर ओ लेकिन एक्चुली एग की जो लोकेशन होती है वह माइक्रो पाइलरेंड पर ही आना होता है तो इन अंब्रियो से एंट्री अल्वेस अकर्स थूप्रू माइक्रो पाइलरेंड वाल इन ओविल इस एंटर थूप टेलेजा इंटाइग्वेंट और माइप्रोट हाँ अब्रियो से के लिए हम लोग क्या-क्या कंडिशन ले सकते हैं जाओंगा चुआंसर इसके बारे में अपना वही है एक अर्किस्पोरिल टिशु है मतलब नुशिलस की एक सेल कोई भी कार्ण नुशिलस की एनी वन सेल आप नुशिलस तोबस दा माइक्रोबालर और डिप् सब्सक्राइब नुशिलस के लिए अपने बात की होगी अभी यह आपके पास एक ओव्यूल था इस ओव्यूल के यह इंटाइग्मेंट्स होगे चो आंसर इस एरिया के अंदर हमारे पास मुशिलस होगी उसकी एक सेल एलार्ज होगी हम लोग इसके लिए इसमें हम लोग एलार्जमेंट के टाइम इसको आर्ची स्पोरियर सेल बिल्कुल जब यह अपनी एक्स्ट्रीम साइज गेन कर ले तो मदर सेल फिर मियोटिक डिवीजन लीनेर टेट् से थ्री सेल माइक्रो पाइलर एंड वाली डिजनरेट होगी यह फॉंक्शनल मेगा स्पोर एंड कि डिफ्रेंशेट इंटू एंब्रियोस है तो मारा थर्ड आंसर चेल लगाए अच्छा डिफ्रेंट में एंधर इस फोर्म ए इसेंद इस इंडल सेल यू इससेंगेल सेल लेक्टो सेललेप्टोस पॉरेंजीट अपर दो को स्कूल पेटा गया एक तो आपको बदा वन्हें कि लेक्तोव और यू का मेनिंग क्या कि पोरेंजिया डव्लप्रो फ्रॉम् इस इंदर चला जाता है इस अपके पास एपिडर्मिस थी इस एपिडर्मिस के लोवर पार्ट में यहां पे जो सैल है उन में से यह सैल का ग्रुप जो है वो पूरा का पूरा एक्टिव हो गया और यह जो है जो है माइक्रोश्प्रेंजिया फॉर्म करेगा तो यू और है यह अच्छा कुशन है अचली यह पार्मिस कहीं ने कहीं आपके स्टार्ट हो जाता है त्रिडर्फाइट से जिब्स पाइट है यह यू एंड लेप्टोगा गंसर जाता है और हम समस्ट रहते हैं कि फार अच्छा लोगर जो ट्रिडर्फाइट है उनमें यू का गंसर्प्त होता है विल्कुल बिल्कुल बिल्कुल जाता है तो ओव्यूल की मेटाबोलिक अक्टिविटीज जो है वो स्लो हो जाती हम लोग इस क्वेश्चन को दूसरे तरीके से यह भी पूसकते हैं कि अब पास पुइंट आता है कि इसके अंदर किसकी वज़े से इसा होता है तो आप लोग सब जानते कि स्रीडी के अंदर आप की पूसरे प्रमोट करता है ताकि डियेक्शन्स जो हैं मेटावोलिक रेक्शन्स नेगलिजिवल हो जाए ताकि फूर्ट वूड बचा रहे जाता है जो अंसर फर्स्ट आपका डवलप्मेंट ऑफ रोथ ही नेविट है ठीक है एपसिशन ऑफ यूनीकल ये भी करेक्ट है और चैंज इंटेग्यमेंट ये भी करेक्ट है हार्ड हो जाता है इंपर्मियबल हो जाएगा इसे इसके लिए तो मेटाबोलिक अक्टिविटी पॉर्प्मेंट के लिए आप लोग मान सकते हैं कि गेसे अपने आप मेटाबोलिक अच्विटी लूजए वही से एंट्री पॉर्सिवल वही से जो अनरोबिक पिस्व करता है तो अनरोबिक के लिए गैसे सेक्शिंज आपके सीड पोर या माइक्रोपाव पोर से ही तो सपोर्ट इनिशेल ग्रोथ ओवरी लिमिटेद अमाउंट ओफ अडिशनल लॉग्जीन प्रों कार्पेलरी टीशू बिकम एफेक्टिव तो टूगेधर विद इन्होंने हमारा पिछले एपिसोड में ये डिसकॉशन भी वहा था और वहीं से अपने इस क्वेशन को लि उसका रीजन ही होता है कि उनके पास लो अमाउंट ऑग्जीन होती और पॉलन ग्रेन उसको एक एक्स्ट्रा अमाउंट प्रोवाइड करता है ठीक है तो जब तक पॉलन का ऑग्जीन उसे अवलेबल नहीं होगा तब तक उसके अंदर फूड स्टोरेज इंडूज नहीं हो यहां यह है कि आधिव आप यह बात समझे कि आखर फूड बना रहा है उसी इसलिए इन दोनों की जो फॉर्मेशन को के और एक ऑगर सीड बनेगा तो ही फूड बननेगा मतलब इसलिए कहा जाता है कि जब पोलंग एन आता है परडिलाजिशन की में नियस होता है तो उसकी पॉलन ट्यूट से कही ने कही वह उग्जिन जाके गें का लेता है वो एक इंडेक्शन अफेक्ट की तरह कान जाता है और उसके फूरेज प्लस उसका सेल डिवीजन इंप्रोब होता है और उससे फूर्ट बन जाता है यही सेल जाता है इस ट्रीग मांपी करने कि तो टेग्मा जाता है क्योंकि उसमें फ्लोवर तो होते नहीं और विदाउट फ्लोवर स्टीग्मा का से आएगा तो आपके पास कार्पल है भाकाइड़ ठीक है और पॉलन ट्यूब है और आपके पास ओवियूल का मतलब आप ना वह अकेला जो ना स्टिग्मा इस्टाइल वह नहीं ले सकते ओवियूल को भी कार्पल का ही एक पार्ट मानना चाहता है तो इसलिए इसके ओपर कन्फूज हो नहीं हो ना क्योंकि ना तो एंथर होते और ना स्टिग्मा और स्टाइल अफूज हो दा मेल गैमीटफाइट और एंगियोस्पर्म इस्मोस्ट पूर ली डावलपड भी कोज एक अच्छा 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 कंसेप्ट लिया हा है कि जैसे जैसे प्लांट के अदर एवोल को वाटर से इंडिपेंडेंडेंस हो गई दूसरा इनका डवलप्मेंट इंटरनल होता है तो इसके अबस के अंदर हम लोग इसके इसमें क्या रख सकते हैं तो फर्स दुन काया किता मेल केमिटर फाइट ऑफ एंजियो सपर्म सब्सक्राइध करेंसे देख सद्सक्राइण मरतते सब्सक्राइबड कर JC कामीन कि समय क्या न nutr. इत न नहीं हो यह इसम नहीं? आपीं और When the team says gedaanThe Second balance प्रॉस आफ देख सकता है? और photosynthesis करता तो free existence रख सकता बिल्कुल बिल्कुल ये nutrition ही तो नहीं होता इसके पार हाँ क्योंकि इसको dependencies हो करनी हो तो इसको और अच्छा कुछन यहां पर उठाया है कि अपने इसको और भी diversity से बिल्कुल कर सकते हैं यह बात लिखी है कि male gametophyte of gymnosperm are restricted up to certain cell certain cell reduce है और वो restricted है कुछ एक cell से जैसे पाइनस में जो male gametophyte है उसमें आप देखें कि यह 4 cell की position है टू प्रोथेलियल जैल और वन इजनरेटव और इस बैजिचित इस इस पाइनस में ही हमें बिलता है साइकस में हम जाएं तो फिस्ट प्रोथेलियल वैन जैसे ही आप यह के स्टेज में जाते हैं और यह एंच्जियो की केस में हमें देखने को मिलता तो कही न कहीं देखना जाये मेर्ट रिड्यूस फॉर्म में यहां पर चला जारा रहा है तो क्योंकि अगर गमेट्वफाइट पर यहां कड्रोर्फिल आ जाएगा तो इंडिपेंटिंट तो है इसलिए दूसरी यह क्लोरोरी के बंदध लेकिन यह क्या इस फॉल्स फॉर पॉलन टूब फर्स्ट है कीवोट्राफिक मोमेंट सो करेक्टर सर सर बिल्कुल सही है सगें इट शोड टिप ग्रोफ बिल्कुल करेक्टर साइटोप्लास्मिक स्ट्रीनिंग और अगला था टू मेल गेमेट्स एंड वन प्रोथीलियल सेल इस प्रजेंट प्रोथीलियल सेल का यहां पर कोई मिनिंग नहीं है पोलन टूब के रखेंट थेक है प्रोथीलियल सेल तो पिछी रह जाती ठीक है तो हमारे पास क्या पुछा है मतला रों कुछा है तो यह हो प्रोथीलियल का कंसप्ट अचली कही ना कही यह जिमनो तक ही लिविटेटे उसके बाद प्रोथेलियल वर्ड यूज नहीं किया जाता है तो उनके अंदर प्रोथेलियल जो होता है चो अंसर वैल डवलप्ट होता है और ब्राइफाट तक गेमेटोफिटिक जन्रेशन राइमान डोमिनेंट होती है और यदि अपन जिमनों में आ जाते हैं तो वह प्रोथेलियल गायव हो जाती है इसलिए वो टू सेल तक रहता है तो नुक्लेय ओफिस्पार्म एग फ्यूज एज रिजल्ट हो इन दोनों के बीच में क्या इंट्रेक्शन होता है कि यह दोनों एक दूसरे से क्या क्या कर जाती है मतलब अना फ्यूज हो जाती है तो चौ सेकंड कहता है क्या ऑफ हाईडोजन बॉंड थर्ड कहता है रिज्ट कहता है आपके पास पॉर्मिशन ऑफ हाईडोजन बॉंड इससे भी कोई मेनिंग नहीं निकलता है सब्सक्राइब करें तो मैं ली क्या होता है इनके प्रोटोप्लास का अट्रेक्शन होता है तो उसकी वज़े से जो है इसका अंसर मेरे चार्ट से फोर्ट से सब्सक्राइब करें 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 और इसमें मियोसिस हो गया तो आपके पास जो है ना एन इस्ट्रेक्चर अराइज हुई बिल्कुल और यह गैमेटो को रिप्रेजेंट करेगी तो आकांसर आ गया इस्पोरो टू गैमेटो अब यहां पर रही को और चीज़ है अपने एक वह दिसक्स भी किया था जी कि था इसमे फॉर तो इसमें इसमें फी तीज़ें की रेस पेक्ट में बहुति है कि मियोसिस के पेक्ट मैं ये के मियों थी ताइप जाइगांटिउटिक मैंँसिस एक्टिश कॉम्य 3 तीम यहां पर सब्कुल चुलिए जाइगॉटिक में उसस होती है तो यह आगे अपना कंटिनुट चला चाहिए नेक्स्ट क्वेशन है यह अमीबोड टाइप ऑफ टैपिटम बिल्कुर अब आप जानते होंगे कि टाइप ऑफ टैपिटम मदा टू है अमीबोड और सिक्रेट्री तो सिक्रेट्री अपनी क्या करती है अपनी वॉल को डिजोल करेगी और अमीबोड मुवमेंट करेगी थूटो पोडिया और लास्ट में क्या होगी डवलपिंग जो सैल्स है उनके साथ फ्यूज होकर अपना प्रवाइब कर देगी तो उसके अकोर्डिंग इन्होंने कहा कि इन अमीबोड टाइप तो हूं थर्ड कहता है दा सेल पासेज इन बिट्वीन ता मिडिल लेयर में नहीं वो तो चेंबर में आई और अगला कहता है था सेल्स फ्रोंग प्लास्मोडियम देट पासेजिंग बिट्वीन पोलन ग्रें मदर सेल्स तो ज्यादा करेक्ट यह चला जाए अब आपने जर पांट जो है आपके पास टैपिटम हो गया अब टैपिटम की यह जो सेल्स है अमिवोड है इनको मूग करना है तो सबसे पहले तो इन्हें अपनी वोल को डिजॉल करना हो तो इनका सैपरेशन जरूरी होगी तो यह अपने एंजाइम सिक्रीट करके सेपरेट होगी सेपरे फिर आता है बनिक्ट वाट इस रोंग पहला मोंता है और अकरस इंदा ओवरी सेकेंड मोंता है क्रोस पोलिशन पोलन ग्रेंस आपके पास यह पॉलन ट्यूब होगी इस परीके से अंगला में था आपडरान जर्म वे साइट अपैर तो इसे संगे तो है बैट अर्वनल ऺशनल उस्ता होने शुद्ड नेकस नेकस्ट कहता व पोलन ट्यूम कंतें इंस साइट अप्लास जूम यह करेक्ट है ग्रास क्रेंगला सैटाइब अ और आपका और यहां पर यहां पर बहुत बढ़िया एक नया कंसप्ट आपको दिया है लेकिन इसमें एक और कंसप्ट जो बहुत ही इंपोर्टेंट है और यहां से अब यहां से अब यहां से जो सिनर्जिट है वहां अपनी यह प्लिपाउम एक अपर्डस की लोकेशन हो जाए बीच में यह एग हो गया लेकिन कहा जाता है कि जो पोलन ट्यूव आ रही है यह को पॉलन ट्यूव माइक्रोपाइल एंट्री को जो पॉसिबिलिटी बनाई जाए उसके लिए कहा जाता है कि यहां एक एक्स प्रड़क गाइडन में इंगेज़ हो जाता है और फिर पॉलन ट्यूव के जरी है जो तो में गामीट है वने सिलजिक के साइट अपलाज में इस वर्ट तो गुपसा व्यांसर यह वारा राउंग पूचा है तो हमारा पूर थानसर अचाहे बापी सब सभी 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 स इस परेशन दा मोस्ट अप्रोप्रियेट डेफिनिशन ओफ एन ओव्यूग सीड इन टार्म ओव ओमोलोगस स्ट्रक्चर इस डट इस तो जान सार बोलता है इसमें कि एक गिजांट वीज की समझार सरंचनाओं के सदर में सबसे उप्यूप परिवासा है कि यह है क्या रग क्या है इन टार्मों में घंडियन रागता है घंठ कुरा के परिज के सींगर इसमें चांड टार्म मेस इbelादी सिंगल यह सब्सक्राल इसके बाक सब्सक्राइब करें सबंसें इसकी पार उने इसके क्राइफreno क्या कि're the next नेक्स्ट है 182, which of the following statement are true? एंटोथिशियम लाइगलोग एपिदर्विस, बिल्कुँ जरेक्ट है, सब्सक्राइब है, सब्सक्राइब करेक्ट है, और यह फिर कहता, पॉइंट विच फ्यूनिकल टस्ट ऑव्यूल इस रैफी, तच कर रहा है वो पार्ट हाइलम है, ना कि रैफी, तो आपके यह भी रोगोग रैफी तो एक्ट पार्ट होता है, नहीं, जैसे हम लोग इसको एक डाइग्राम से समझाना चाहे, तो आप की तरफ इसके से अनश टो टा हां, अऊ, यह विश चुपर पार्ट है वो रहए तीलम केसा है, इस तरह के इस तरह के से एक कपार्ट है, ऋकर पार्ट है, तो एक रूम पार्ट हो जच जाए है। प्रिंका तंस अप्लाइब यहां जो है इसमें यह वैस्कोर सप्लाई है वह इस पॉइंट तक जाती है विल्कुल सही का और तो आपका डी रोंग होगे एक तो और एक आपका यह वाला बी रोंग तो इन्होंने एसी पूछा तो अंसर अपना क्या चला जाता है एंड़ तो सब्सक्राइब तो आपका जाता है विल्कुल सब्सक्राइब नेक्स्ट क्वेशन है चूज दा करेक्ट ओप्शन अबाउट फॉलोविंग स्ट्रेट में फर्स्ट बोलता है जैनेटिक कॉंसिटिशन ऑफ प्लांट इस अनफेक्टेड इन वेजिटेटिव प्रोपगेश सेकंड बलता है राइजोम ओफ जींजर सार एज ओर्गन ओफ वेश्टिटिव प्रोडेक्शन इंवल ऑस्टू माइक्रो प्रोपगेश गेट प्लांट यह भी करेक्ट है ओलार करें तो एवीची सेखना अजाता है चाहर चाहर प्लांट पिर माइं पास नेक्स्ट अगला है विच इस नोट्यू कोलन वेंस आर रिलीज्ट फ्रों एंथर एक्टू सेख जैसा कि पिछले एपिसोड में जौन सार ने आपको बताया भी था कि 60% में 2 सेल और 40% में 3 सेल तो करेक्ट होगा है सेकंड कहता है स्पोरोजिनस सेल डारेक्ली बिहाव एज मेगा यह तो वलत होगी पोरोजिनस सेल डारेक्ली फूर ग्रोथ होगी अग्रोथ होगी उस्ते पार मेगा स्पोर्ट डिवाइट ट्राइस चु फॉर्म एन एट नुक्लेटेड एट अम्योस है मेगा स्पोर्ट डिवाइट होगा बस अगे निप्लेट कंडिशन सेवें सब्स तो वर टू टाइम्स थोड़ी हरे त्री ताइम थ्राइस बोलेंगे अपन ठीक है और एग और सिनर्जिर्स ऑल्वेज लाइज नियर माइक्रोपाइलर एंड करेक्टर होगी और अगला बोलता है एंडोस्पर्म इस न्यूट्रिटिव टीश्यू फॉर डवलपिंग पोल वर नेटी फॉर में देखो चांसर आपके पास हम देखें पोलन होगे साथ राज पूछें है नो ट्रू पूछा राग एक पर अपना तर्ड जा रहा है और एक फिप्ट जा रहा है और यह से नाल पूछा जी नेक्स्ट कुश्चन है मारा इंट्रास्पेसिफिक इनकम्प सब्सक्राइबिलिए फिकन काफी डिटेल में वातब जाता है कि जब इसे स्टिग्मा पव स ladies से कहा जाता है कि प्रड़ केंश के नहीं को जाता है बिए-उस में वलता ही है कि अब यह स्टिक्मा की अथॉरिटी है कि वह अपनी ही स्पसीज को डिटेक्ट करें पोलंगरीन को और वो ने जर्मिलिशन के लिए फेवरिबर करनीशन प्रोवाइड करें लेकिन जो अधर स्पसीज के पोलंगरीन से पहुंच गए हैं उन्हें तो जर्मिलिट नहीं करा सक तक वह उनके बीच में अब आपको और थोड़ी किया तो हमें इन अपने उसको और कम करना तो हम लोग निक्स जो पोलिनेशन करवा देते हैं ताकि जो अधर प्लांट से आया है वह जर्मिलिट हो जाए और सेल्प वाले जो बच जाए उनसे लाँ तो पस चाहां से चलगा तो आपको क्या करना होगा प्रोट्लास्ट फुजन में बिलकुल तरौट्वॉशन ya तो आपके बाद यह पंदिशन हो जाने उसके अपोडिंग हमारा आंसर चला जाता है चो आंसर क्या कालेक्शन ओफ स्वेटिक सेल ठीक है फिर सेगें कहता है यह पिछ भर शी करे का है लुची कालेक्शन और देना इसोलेशन और पिटामारों के साथ या और तो पोटेटों को तो मेट्टों सेल प्रखि़ law kids hut बिलकुल ठीक है तो यही फॉस्स इस्टेप , भई आप इसके बाद में यह इस्टेप आप red poi फिर श्वारेश्रम नीकिस चुगोर संअब ampeel इसके बात के ड्डांच ए ऊथिव मिगाग्विर्णे Island हमने क्लेक्व ऐसे कोच सेल्स को कलेक्ट किया और हमने उनको कल्चर मेडियों में अपलाई कर आ है तो हमें है तो आपके पास या तो मिडिल लेर की रही हो जो तो उसके अच्छछ के पॉर्शन आया मारका तो क्या आएगा तो यह भी नहीं होगा फिर इंतर बॉल में आपकी सब भी आजाते हैं इसमें इसमें अटापिटम को भी लेयर में कंसिडर्ट किया है लेकिन उसमें की बात बहुत हिसके यहां पर के गोहा और बाहिसोरी दो स्यंतिस्त में उन्हों ने नतूरे के पोलन ग्रेन से अप्लाइड प्लांट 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 बनाया जाए जीजिए तो आनसर इसमें फर्स्ट्र टाइम में अपके पास यह देखेगा हम फाइनल पे चलते हैं तो फाइनल पे तुसंद कंडिशन और नुधर खुब सारी तो अरू है पास यह कंडिशन है कि पर और अरो यदि के सक्दोर अलेकिन के सब्सक्राइब है कि 2-cell condition है, it have many nucleus and it also have many nucleus. So 2-cell multi-nucleated halobial हो गया. तो मरा अपर्ण आंपर चलागे, चिप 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 Now, the endosperm of angiosperm is differentiated from that of zymnosperm because angiosperm have fat, endosperm is formed before fertilization, endosperm is not formed before fertilization, it survives only for some time. चाहन सब बात क्या रहा है कि आवर्थबजी का गुणपोस अनावर्थबजीों की गुणपोस से भीन है क्योंगी हमें बात यहां पर NGO की रफ्रेस्ट अपर डबलब आप्टर फेटलाइशन आप्टर फेटलाइशन चाहिं बन जाए कि आए था ख्रेटलाइशन दियुक्त से क्योंपोस स्पोर्थ प्लीड यैप्लीड वॉप्लीड प्रचल फेटलाइशन के बात अब गॉफ उप्लीड प्लीड तो तो चाहर। है और गमेट तो कैसे रहते हैं मताँ है फ्लोड होते ही होते हैं लेकिन इसमें कहा कि बोथ इस पोर्स और गमेट और इनवरियेबली हैप्लोड कई बार इस पोर जो होता न वह क्या होता है डिकलोड कंडिशन भी मिल जा नहीं तो इसलिए हमारे पास के वल गमिट्स के राफ प्राकोश की वित्ती की मध्य परते ज्रित्य बाई यह वित्त्य को सी काउं से बनती है नहीं सो इसके लिए वैसे भी कोई लोजिक नहीं रखते आफ के पास यह स्यल है और यह टूज इंप इससे आपके आपके पास इस्पोरजीनस इनिस इससे पर दर आपके परिस्पोर्स पॉर्णिस और अचैनों 92 इन टीशू गल्चाल कैलस कैन बी इंड्यूस्ट टू फॉर्म शूट और रूट बाई अल्टिनेटिंग रैश्यो ओफ एक अच्छा कोशन है चौह अंसर हम लोगों ने इसमें थोड़ा साई के प्लांट फीजिरोजी का भी तड़का लगा दिया तो देखें इसमें क्या ह है अपके पास और चैनिक दोनों पाइश्यो एक्वल हो लगवागतत तो रूट और शूट मतला टीक है दूसरी कंदिशन है और साइ्टो हाई है तो शूट फॉर्मेशन होगा और यदि आपके पास और शूट लो है तो आपके पास रूट बन जाने है तो इनके रेश्यो से ही तो जो है ना और और अर्गेनोजेनेसिस होता है मैं तो इसलिए हमारे पास क्या जाएगा ओक्जेंटु साइटो थीक है पसले है अग्या है जो है अग्या है तर्म क्लोन कैनोट बीअपलाइट वह उफस प्रींग को सेक्षा यूजद गरते हैं और वह सीमिलर्प्रेंट शेखनाएग्या थे वह सेश्टप्रड़क्शन थो मीम्यूसिस इंवर्फ जाता है सब्सक्राइब तो इसमें पाया कि ऑफस्प्रिंग दू नोट पॉसेस एग्जेक्ट कोपी जो पैरेंटल डियानी मान सकते हैं डियाने ओंली वन पैरेंट इसकोपी तो यह तो यह तो रोंग हो गया एक कई थोड़ी दोनों को जाहे तो बही है कि और स्पर्म से आगया एक वह मुसे आगया है फ्रेंट थाड़ ओफस्प्रिंग और एट डिफेंट तैम इसे वांप मेनिग नी और अगला दिएने ओफ और अफप्रिंग यह कंप्रिट्ली डिफ्रेंट तो हमार पास जो आंसर इसका आशर चला जाता है फस्ट इसके अला और कुछ है कि दोनों सेम क्या सिर्ट एंपरीम नियां के विभी सिर्फारा कि हुद एक हैं गया मीश को तू um एन एंब्रियो डवलप डिरेक्ली फ्रॉम एडिप्लोइड सेल अधर देन एग सेल यह भी मानना से थर्ड करता है एग इस इंडूस्टू डवलप इन्टू एक कम्प्लीट इंडिज्वल बाई आर्टिफिशल स्टिमुलाई इससे कोई मिनिंग नी और लास्ट करता है फॉ आपने उसकी बाद करता है वह हो गया तो मैं केवल उस पर जा रहा था कि इस पर न्यूसीलस वाले पर अधरवाइस जे आइडमेंटेटिव एंब्रियो नी में अधर सेल भी तो इन्वाल हो सकती है तो चला जाता है क्योंकि अधर किसी भी साइल से हो सकता है में भी न्यूसीलस हो चाहिए इंटाइग्यमेंट हो चाहिए किसी से भी इसका मतलब हुआ कि इसका मतलब हुआ कि इसमें जाइगोटिक मियोसिस हो रहा है और जाइगोटिक मियोसिस जाहन सब मेरे विचार से गेमेटोफिटिक जनरेशन के अंदर ही डोमिनेंट होता है ठीक है तो इसका मतलब उसका एडल्ट जो फिलामेंट है वह ओल्वेज हैपलोइड होगा वह वह क्या करेगा हेपलोइड वेजिटेटिटिव सेल एड हेपलोइड गेमेटेंजिया तो जहां तक मेरा विचार है जो आंसर यह बिल्कुल सही है क्योंकि इसमें सेक्स ओर्गन्स तो एपसेंट होते ही होते हैं अब आपके बास ड्यूरिंग सेक्सल रिप्रड़क्शन यह सेल बनी यह ड यह एक्ट एज गामीट एंजिम की तरह वर्ट करेगी यह अल्रेड़ी एन है और इसमें मैयोसिस हो नहीं चकती है तो इसलिए मैयोसिस के जड़िए बहुत सारे गामीट यह प्रोड्यूस कर देगी मतलब बहुत सारे बाद में फिर यह आइसो गैमर्सकोप सो करते हैं यह कि बहार आने के बाद में सेम साइज की गैमीट बन जाएंगे बन जाएंगे फ्लस और माइनस मतलब आपका मेल और फिमेल और यह बाद में जाएगोट में अगला कहता है दा प्रोमोजोम नंबर इन दा फिमेल गैमिट जाइगोट फिमेल गैमिट एन हो गया तो यह एन हो गया मतला वार्व तो यह कितना हो गया 12 वह भी तो अमेरे पास ऐसा कॉम्बिनिशन देखना हो गा एक मिनेट है इसको मल्टिप्लाई कर देटें 24 से अब इन्होंने पूछा है कि क्रोमोजोम नंबर इन दा फिमेल गैमिट तो ट्वेल भी हो जाएगे 12 वो जाएगे में 24 24 ओंटिफर हो कि जीटिलिंग की सर्वारत करा तो 24 24 ओंटिफर थे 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 था थे था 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 य। 196 जह बूहरा है कि निभ नूम्स सही पोस्ता हुआर्टो पूर्ड आपका सबीस्टार को अलारप्रदान करना है कि जलेंड जयन का विस्तार और करता रियू ये जह जएगाइंड नियुकुर्टिवी नुट्टिन करना है तो फ़स्स इन्होंने काया कि लौर भूर्प्स ऑप ऑर्गमिजम्प थे सिंप्लर बोडी पीजाईड मान सकते हैं क्योंकि इनकी बोडी के अंदर डिपेंशेशन ही था उसका जर्म प्लाज्म और सॉमेटो प्लाज्म फर सेगर बोलता है एसेक्षियल एक्षियल इसको में तो ग्रिगेरियस नेचर जो होती है वाला यूजी सवभाव जो होता है वो इसी की बज़े से डवलप गवाता है यहां पर यह बात गलत हो गई क्योंकि लेंगिक जनन जो ज्यादा डॉमिनेंट होता है हाईर और्गनिजम्स में तो नए क्लामेटिक पंडिशन में आपको ए अधर्वर्स होती चली गई तो उनको नए करेक्टर्स की जुरुत पड़ी और इसी लिए क्या हुआ कि कुछ ऑर्गनिजम्स जो आपने आपको इसके अकोर्णिग चैंज नहीं कर पाई वो इस दुनिया से और इसके लिए सेक्शल रिप्रड़क्शन होगा तो मियोसिस भ होगे और जब नए करेक्टर मिक्स होंगे तो क्या होगा एंवार्मेंट के प्रति ज्यादा रेजिस्टेंस करें तो इसलिए उनके अंदर यह एलेंगी की वज़े से हमारा जो हैना यह पॉइंट गलत हो जाता है अधर्वाहिन हमारे पास क्या था मतले हुना इसको महाँ ह हहां है है हां यह और सही है और यह साही है यह था हमारे पास हात्हा है ली ठी Кशी अब करेंस अ estéक वेडर्वक्डर्य इंसेंदनच इन परेंसमे है यह लेकले tego और ओश्मल Nejत जैनल के अकाश्म गटना इलों तो गलत होगी अकंश्मिक क्या है दे बाइभी यह रहा मेल तो पर चाहर एक्ता कि अंड़ी तो रोग होगे और एक बीकर्ड होगे तो निग तो फिर फिर इस एक अप्वार्शन ऐसे इंड़ी इस परमी जो पुए जो परमी एक बीक्राइब यह सारी चीजह कंफूज करतें तो तो इसके बारे में वारा था कि development of embryo without gametic fusion, ठीक है, मान सकते है हम रहा है, second गहता है, a type of sexual reproduction in which there is no differentiation of male and female gametic, यह तो गलत है, तो यह तो होगा, होगा, जी, फिर है development of new individuals from the union of two sperm, ऐसा हुआ तो AGMU क्यों बोला, तो यह भी रोग होगा, फिर है development of new individuals from the union of two sperm, एसा हुआ तो AGMU क्य और main an embryo, embryo तो बनेगा, वो चाहिए fertilization से बने, चाहिए without fertilization बने, बना तो है, otherwise sporophetic generation established नेशन से वो बना तो है, तो हमारे पास answer इसका अपस से बना जाता है, ठीक है, फिर इसके बाद next था हमारे पास, यह वाला 99, which of the following method is commonly used to maintain the genetic threat of a given plant, पहला कहता है, by propagation through seed germination, यह कहता है, पादप का आन्वनसिक संगठन बनाई रखना है, ठीक है, तो पहला कहता है, by propagating through seed germination, बी जंगुरन के त्वारा परिवर्दर, तो हम कह सकते हैं, चो अंसर कि इन plants के अंदर जंगली क्या होता है, sexual reproduction का end product is seed germination, और उसके अंदर crossing over भी हुआ है, और fertilization भी हुआ है, तो same आन by getting through vegetative multiplication, इसमें किसी तरीके का meiosis involved नहीं होता है, तो चो अंसर मैं कह सकता हूं कि second answer जा सकता है, फिर हमारे पास next कहता है, by generating hybrid through intrazenic pollination, इसमें बहुत ज्यादा variations आज जाएएगा, तो ये भी नहीं हो सकता, और then हम कह सकते हैं, creating the seed gamma radiation, ये mutation उत्पन करेगा, उससे भी रहेगा तो variation तो केवल एक इस प्रोसेस से नहीं हो सकता है, 200, तो चो अंसर भी ये कहना चाहरा है, how many statements are correct, इतने कदम सही, in apomixes the plants of new genetic sequence are produced, apomixes हो रहा है, तो fertilization तो वो नहीं हो, चो नहीं सिक्मेंस कहां से आगी है, नहीं genetic sequence तो आगी है, आगी है, तो रोब हो, अगला कहता है, in apomixes थो इंडिजवल सेंफ जेनेटिक सिक्वेंस मेट, दो व्यक्तिकत सहिएं से था होगे, इसने कहा है, मतला थो इंडिजवल सेंटिक सिक्वेंस, मीट, मीट कहां से होगा, नहीं होगा, तो ये रोग होगी है, फिर अगला कहता है, the megaspore mother cell undergoes mitosis to produce 4 megaspore, इससे हमें क्या मतल मेगाइस्पोर मदर सेल और मेगाइस्पोर बोथ और है यह न होता है और यह न होता है लास्ट कहता है फॉरो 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 प्रीट में इस वे इस बार्न नोड होता है नोट से लिंद वाला रोग क्यों किया शन जाले टोड वाट वोडर बर कर देंड फिस्च ररेक्ट यह क्या अगर्पी रुके भी जले उंक़िया और उसे oxygen खीज लेती है और साथ में यह कहती है कि इससे पाली के अधर जो एनक ऑक्सिजन ही हो जाता है तो उनकी डेर्फ हो जाती है इसको टैनल अगाल का विल्पुल तो यह भी रोंग हो गया हमारे पास दो अखीज अपनल केरा ऍंट कहता है नच्व इस रहीं चाह है यह अधर करेंगा यह खाला कहता है यह है और अ भी स्पोदूस्प्रेशन हो फिस फ्रींग प्रोलू सेद्धमिय को करेंग में श Graye खीजल यह पूछा गया इसने नॉट करेंट सब्सक्राइब को चुनना प्लांट अंडर्गों नोन रिकरेंट एगयो इस पार्मी जनरली प्रोड्यूस नोन वायबल सीट ठीक है पिर अबरेपास नेक्स आता है इन रिकरेंट एग एंगोस पर्मी ओल्डा एंडर्गों से इस डिर्कली फॉंड फ्रॉंड और उसके बाद यह कहता है इन जिम्नोस फर्म पोली एंड्रीयों ने अखर दूड्यू अखर दूड्ली आपरीव इंड्रीयों यह जोहां साब रह हो गया क्योंकि मैंगों में तो यह मोस्त पाइस है हां तो हमें इन करेक्टिव स्टेटमेट पूछा तो फॉर्थिस सथाइध से नेक्स आता है क्कास 203 इन्न काया सलेग्दा करेंस्ट्राइस इने सेक्सुल रप्राइक्षन वारीशन अकर्ष ये तो में सही बार शक्ते हैं लेकिन किसके रेफ्रेंट से कुछ नहीं बने क्योंकि आम लोग यह कहते हैं कि प्लांट ग्रूप में मदर सेल में मियोटिक डिविसर प्राइबरी स्पोरोजिनस सेल जो होगी वो तो माइटोसिस करके नमगर इंक्रिस करेंगे पर उसके बाद सेपरेशन के बाद मादर सेल होने के बाद मियोटिक डिविजन होता सब्सक्राइब और यह स्पोर्ट बन गया इन चारों सेल को जो आपस में कंबाइन वारे स्वेक्चर है अब इसका डाइजेशन तो एपिटम के थूज यह वाला हमारा करेक्ट बीट में परीश वर्मिक सीड ब्लैक्पीपर बीट रूट इसको परीश फर्म बोलेटेएटेट देटेटेटों चिर्कालिक इंदी में तो हमारा आणसर किला जाता है चॉह अशाब ट्री एड प्वोथ और जाता है मतलब थर्ड ट्रॉज ट्रॉट ट्रॉट्व फोर विछ पॉलविं इस इनकरेंस टो एंथर जनली एन एंथर खेयर फोर मेकाई स्पोर इंजियर विच प्रोडूस्पोर बिल्कुल मैपकोर प्र बाकि mostly के टेट्राइस्पोरिंजेट हो सब्सक्राइब कहता है यह यह रोंग होगी नेक्स्ट कहता हमारे पास ही है इसके बाद इसके बाद इसके पास हो गए तो रों पुछा है इसने सब्सक्राइब करेक्ट है लोग वन जिरो फाइब करेक्ट है इन गरेक्ट है मेस्पोर कंत उवाल मेस्पोरिंजियूम् इस फ्लुफ है उर और मेक्रोजियंग तो चल्सक्राइब करेक्ट है पेक्टो खालिम्रेस चीजर्ग में नहीं में होता कि नहीं वो में कुछ सब्राइब को शाय सकता मैन चीजर्ड में रॉप retir था Fighter यह हम लोग इसको ड्रा करें यह है और यह इस प्रफोलेंट यह फॉली फॉलेंट इस प्रफोलेंट पॉलेंट तो पर फॉलेंट इन जाता है तो करेक्ट अंसर हो गया हमारा फिर है 206, from given example how many are hypnoid in ploidy level in angiose part, देखिए च्वाण सर जाँ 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 मदर सेल है, वहाँ तो हम भूल जाएं, 2N को, यह तो 2N होगी, इस्टिल यह 2N हो गया, फिर हमारे पास antipodal, synergid, or nucellus 2N हो गया, फिर हमारे पास बोला pollen grain, egg cell और central cell, तो, haploid पुछा गया, हाँ, haploid पुछा गया है, माइक्रोस्पोर हो गया, इसके बार में antipodal cell, एक तो यह हो गया आपका, एक antipodal हो गया, synergid, एक synergid हो गया, pollen grain हो गया, egg cell, यह इतने से हो गया, पांच हो गया, तो पांच कोई से मेरा है, थर्ड़, तो, आपसर अपना थर्ड़ लगे, तो च्वाँ स्ढब आगला question है, लोग यह कहते हैं कि एक प्लांट अपने पॉलन ग्रेन को रिकोगनाइज करता है तो उसकी प्रोटीन से ही करेगा अब पॉलन ग्रेन के पास जो प्रोटीन आनी है वो तो टेपिटम प्रोवाइड करें तो इतने बड़े क्वेशिंट है चुटा सा हमारे पास क्लू है कि पॉलन की जो प्रोटीन उसको रिकोगनाइज करना है और वो प्रोटीन को कहां से लेके आता है मैक्रोश्पोरेंजिया से और वहां पि उसको टेपिटम प्रोवाइड करेगा आए पॉलन पिश्चिल इंटरेक्शन यह बहुत बढ़िया सेग्मेंट है कि पॉलिनेशन इस उसको बहुचे, और विश्चिल रफ़ षचिcling यह रेको एंट, पर शिमीक खेगा खेडिजेज आता है कि पॉलन पिविकल चैंट, त मिवकल protective चैंट, ऑनि प्रोटीन फो आई मिनियू प्रोवर ये उसे защото बोबेखिए करेन लियूंग तु भी ए टपीटम का गाथटा है। जिए वाल इवल स्टेट्मेंट पॉलन टूब रिलीज तु ऑल इस कंटेंट इन डिजन एन ठीकुम नसकते है। जौह जिन एक टूब रिलीज को कि वी केमिकल बनाएगी तो आपर यह इसको देगा। वार इंटरी पेलिएटल नीटरी नौन इस पीस्टिल इंटरेक्श्टु यह रहो होगे हम आफर इंटरी थोड़ी होता ऑफ्यूर होता है नेक्स केथा है फ्लोवर्स पालिनेटर वाइप यह बीटल सिंक्रीट वाडर तू अच्रेक्ट है म्यां पास टी ये पॉलन औप सम प्लांट्स अरीच इंटिस ए वह वोज वर कामारीं यह वोज तैन ज्सकार दो अश्या को ऑनियर का जाड ब्ला टार्रारी में आ अप्ति तो यह थी वाद अरिए वह आ एंगी आपंड आ शुप्लिमेट उन्जी ने भी ने तो इस्ट आइस विद्धा वना उनके पास qualitative food होता है तीन यह सही हो है तो फोर सांसर सही जी पिवन अग्जांपल्स इन हो मैंनी डवल फेटलाइजिए इस प्रसेट प्रसेट जेंड जेकियेगा साइकस बिफोर अलब बिफूर फटलाइजिएशिंग विद्धा विद्धा फेटलाइजिएशन के विद्धा है जाता है तो ओल्वेस हैप्लोड बैस अगया में न्यू कि वह हो गया आपके पास जिब्लों पेरीडियम में तो बनता ही लिए कोकोनट हो गया और एडियन टम नहीं होगा कोकुंबर हो जाएगा मैंगु हो जाएगा चॉंसा वैलिशनेरिया भी एंजियोस परमिक है यह तो हमारे पास कितने हो जाते है बांन तुपाइब और फाइ फर्स्ट करता है कि टीपिकल माइक्रोइस पोरींजिया इस जनल इस रांडेड बाइड पॉर वॉर लेयर करेक्ट है बिल्कुरा अंसर और सब्सक्राइब और माइटोसिस से क्या होगा होगा एक होमोजीनस टिशू और उसका नहीं हमने इस पोरोजीनस टिशू रखता है यह करेक्ट हो है मैं अच्छा वालगा अच्छा एंधी शाई जाने या पर नहीं होता यह तो आपको उसमें मेलेगा ब्रैयोफाट स्केर के अरुनके वालगा शूल का वहां तो जहां है एच सेल ऑफ माईक्रो इसपोर टेटार विकम प्लॉइड और है फ्लॉइड फॉलिफ्लॉइड देवी नहीं हो ना तो माईक्रो स्पोर की बात कर रहा है तो next कहता है different species pollen grain show variation in size shape color and design ये correct है हरे हम लोग क्या करते है पोलन के जो ornamentation होते है बाहर जो अलंक्तरण होता है उसके आदार पे हम पादप की species का पता लगा सकते है तो एक विसिस्ट पादप में जो प्राग कन होता है उसके उपर जो designs होती है वो specific होती है सबसे अच्छी बात ही है यह वाला बात आपको ज्याल दे रहा है यहां पे एंडोथीशियम होता है तो एंडोथीशियम दे दिया एपिडर्मिस दे दिया आप में बडी लेयर आना तो चौहां सार यह था हम दोस्तों कोसिस हमने यह की कि आपको एंडोगी में कुछ वाइरीशन दिये जाएं अच्छे क्वेश्चन दिये जाएं हमारा आपने चीज़ें दिया होगा कि हम लोगोंने ज्यादा तर इस्ट्रेस दिया है एक तो पॉलन पिस्ट्र इंट्रक्शन पे जिसमें बहुत अच्छे क्वेश्चन साथे आपके पा तर इस दिया जाएं अच्छे करें अच्छे करें दिया है